शिक्षक के हित में सरकार हमेशा साथ है। शिक्षक लोग को अपना काम पर वापस जाना चाहिए। तथाकथित मीडिया जो भ्रम फैला रहे हैं, जो समझदार शिक्षक हैं, जो लीडरशिप में विश्वास करते हैं, उग्र भावना में नहीं आ रहे हैं।
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस के विधायक Chhatrapati yadav जी। छत्रपति जी, कल आपने बिहार के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav से, शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर जी से मुलाकात की, किस मुद्दे पे आपने उनसे बात किया?
चलिए, पहले तो एक न्यूज़ में स्वागत है आपका। मुद्दा कुछ नहीं था, बिहार में जो शिक्षक के लेकर के जो बीजेपी वाले सब राजनीति कर रहे हैं और वैसे तबके को भड़काने का प्रयास कर रहे हैं जो सरकार के साथ में है। शिक्षक के हित में सरकार हमेशा साथ है। तो उसी मुद्दे पर शिक्षा मंत्री से औपचारिक मुलाकात था। हम थे, चेरिया बरियारपुर विधायक राजवंशी महतो जी थे, बखरी विधायक सूर्यकांत जी थे। माननीय मंत्री को विधानसभा के बाद हम लोग बैठ के चाय पिए, बात किए कि बिहार में जो शिक्षक की हालात है कैसे ठीक होगा। माननीय मंत्री जी बोले कि जब महागठबंधन की बैठक में माननीय मुख्यमंत्री जी ने बोल दिया है कि चौदह तारीख के बाद शिक्षक नेताओं, तमाम नेताओं से मिलकर बात तय करेंगे, अब जो अच्छा होगा उनके हक में होगा। तो अब मुद्दा बच कहाँ जाती है, अब तो शिक्षक लोग को अपना काम पर वापस जाना चाहिए। अब ये चौधरी जी भी अनुरोध किए कि भाई आप लोग वापस जाइए, आपके काम होगा। तो सरकार शिक्षक के सहयोग में है, शिक्षक के नेताओं से भी बात करके चाहते हैं बात का निष्पादन हो। और जिस बीच में तथाकथित मीडिया जो भ्रम फैला रहे हैं डोमिसाइल डोमिसाइल कह करके, तो आप बताइए कि पूरे हिंदुस्तान के हम जनता हैं, कहीं बिहार के लोग भी बाहर जाएंगे, ऐसा तो नहीं बिहार के बिहार में नौकरी करेंगे, तो उससे कितना प्रभावित होते हैं। तो सरकार बहुत गंभीरता से विचार कर रही है। मान लीजिए अगर सरकार शिक्षक विरोध भी कर रहे हैं थोड़ा देर के लिए, तो जो वैकेंसी का नाम लिए तो धराधर पच्चीस तीस हज़ार शिक्षक आवेदन भी दे दिए, तो कहीं ना कहीं वो लोग साजिश के शिकार भी हो रहे हैं। और सरकार माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत गंभीरतापूर्वक जो है तेजस्वी जी के साथ भी बात करके, महागठबंधन नेताओं से बात करके, क्योंकि मीटिंग में हम लोग सबसे पहले उठाए थे कि शिक्षा की बात किया जाए, तो मुख्यमंत्री जी ने आश्वस्त किए सत्र समाप्त होता है हम लोग बैठ के बात करेंगे। आज जो शिक्षक हित में होगा, शिक्षक नेताओं से, क्योंकि हम लीडरशिप पे विश्वास करते हैं, तो हमारे जो स्टेट लेवल के लीडर हैं वो तमाम शिक्षक नेता बैठेंगे सरकार के साथ, सरकार पर अधिकारी भी होंगे, बैठ के आपस में जो निर्णय होगा शिक्षक हित में होगा।
अगर बात की जाए तो ग्रेजुएशन तक सभी छात्राओं को मुफ्त में शिक्षा देने की बात बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने किया है, लेकिन बिहार के तमाम कॉलेज हो या स्कूल हो, बच्चियों के नामांकन पे अवैध वसूली जो है की जाती है, तो क्या इस पे कैसे लगाम लगा पाइएगा? सदन में कैसे आप लोग इन सभी बातों को?
अब देखिए, कहीं अवैध वसूली हो रही है, कोई व्यक्ति बोलते हैं तो संस्थान का नाम तो उजागर करना होगा ना। हम सिर्फ अवैध अवैध कहते रहेंगे और दो चार दस स्कूल कॉलेज नहीं पकड़ाता कि अवैध वसूली कर रहे हैं, तो उस पर कार्रवाई कैसे किया जाएगा।
मान ली कहीं मान ली गुमनाम कोई कर भी रहे हैं तो कोई पब्लिक को बोलना ना, हम बोले अवैध हो रहा है, अवैध हो रहा है, अवैध हो रहा है, जैसे विरोध चर्चा हो रहा है, कांग्रेस के विधायक भाग रहे हैं, आरजेडी के विधायक भाग रहे हैं, जेडीयू के विधायक भाग रहे हैं, कौन भाग रहा है उसका नाम तो कोई नहीं बोल रहा है। तो उसी तरह मान ली हम अवैध की बात जब करेंगे और जो व्यक्ति उठाते हैं कि उसका प्रूफ पहुँचावे, तो जैसे आज सदन में तेजस्वी जी वक्तव्य दे रहे थे, प्रश्न का जवाब दे रहे थे, वो ए एम ए के जो नेता हैं उन्होंने कहा कि सड़क पर घास उग गई है, कहीं गए मुख्यमंत्री ने कहा, मुख्यमंत्री कहा ये मेरे पास फोटो आया है और आपके पास कहीं प्रूफ है तो दीजिए, हम उसको जांच करवाते हैं। तो जब सरकार बोल रहा है तो प्रूफ के साथ बोल रहा है, चूँकि उनके पास बहुत हज़ारों हैंड्स हैं। हम एक बात कर रहे हैं, पूरे बिहार की बात कर रहे हैं, तो करें बहुत घोटाला हो रहा है, बहुत भ्रष्टाचारी हो रही है, तो कौन कर रहा है? किसी व्यक्ति के नाम लेकर बोलिए तो सरकार को कम से कम सरकार ये है, बोल तो नहीं रहा है।
नहीं।
अब बीजेपी की बात लीजिए, अब बड़ा बड़ा बैनर पोस्टर टंग गया है, अब चलो भाई इसी में हम भी होली खेल लें, इससे कहीं वोट पॉलिटिक्स थोड़ी होता है। और जो मुख्यमंत्री जी ने शिक्षक के लिए किए हैं वो तो भाई सराहनीय काम है, शुरू करते आए हैं, जो भी दिए शिक्षक कोई दिए हैं, इसको तो आप इनकार नहीं कर सकते सरकार को। चाहे किसान सलाहकार हो, किसान सलाहकार का किसका then है? मुख्यमंत्री जी का then है। बहुत सा काम किए हैं, बोलते नहीं हैं।
तो किसान सलाहकार हों या शिक्षक, जो नियोजित शिक्षक हैं, वो लगातार तो सड़कों पे हैं, उनको बाकायदा पुलिस पीट रही है अभी।
आप बात नहीं समझ रहे हैं। जो समझदार शिक्षक हैं, जो लीडरशिप में विश्वास करते हैं, उग्र भावना में नहीं आ रहे हैं। कोई जरूरी नहीं कि हर आदमी शिक्षक सपोर्ट सरकारी के सपोर्ट हो, लेकिन जो थोड़ा सा भी बुद्धिमान है, विचारवान है, वो व्यक्ति अपने लीडरशिप में विश्वास कर रहे हैं कि जो उसका लीडर कहेंगे करेंगे। तो लीडर हमारे मान लीजिए प्रांतीय यूनियन नेता हैं, कई ग्रुप के नेता लोग मान लीजिए शिक्षक नेता हैं, तो नेता से तो नेता बात करेंगे ना। अब शिक्षक उग्र करते हैं तो नहीं होगा। शक्ति प्रदर्शन करने की हम एकजुटता है, इसमें अधिकार है, करना चाहिए। लेकिन मान लीजिए शांति व्यवस्था बना कार्यक्रम नहीं कीजिएगा तो पुलिस प्रशासन जो काम वो करेगा। तो मान लीजिए उसी में आप सारे शिक्षक ही धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन दे रहे हैं, इसका क्या गारंटी है? दस को मान लीजिए गलत तबका व्यक्ति घुस गया, ढेला चला दिया, लाठी चला दिया, आप मुँह को भड़काइएगा तो उसमें जो सीधा साधा आदमी फंसते हैं, शिक्षक का उसमें दोष नहीं है, कहीं ना कहीं भड़काऊ आदि बीच में होते हैं। जैसे बड़ा बड़ा पोस्टर टांग बीजेपी भी बोल रहे हैं, प्रदर्शन करेंगे, धरना करेंगे, जब से सम्राट जी अध्यक्ष बनने लगता पूरे बिहार खिला देंगे वो। खगड़िया में भी प्रवक्ता से विधानसभा में विधायक थे वो। तो नेता है, नेता के पुत्र हैं, नेता के पुत्र जैसा बात करना चाहिए। कल तक तो आप उसी पार्टी में थे, उसी पार्टी से चल के यहाँ पहुँचे हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि समाज आपको नहीं जानता और समाज के लोग को आप नहीं जानते हैं। आप बोलने के लिए मीडिया के सहारे में आप हेलीकॉप्टर से कहीं जाइए, अखबार में बड़ा बड़ा न्यूज़ छप जाए, दस चैनल आपके पीछे लग गया, तो चैनल और अखबार क्या लिख रहा है, जनता उसकी बात को समझ पा रहे हैं क्या?
जनता की भावना को तो बताते नहीं है वो, और सही बताने वाले आदमी पर कार्रवाई करेगा आपको मीडिया पर।
आखिरी सवाल मेरा आपसे, आप लोग सदन में बैठते हैं तो कहा जाता है कि आम जनता के समस्याओं को उठाने के लिए बैठते हैं, लेकिन लगातार देखा जाए कि भाजपा के द्वारा जो है प्रदर्शन किया जा रहा है, हंगामा किया जा रहा है, यहाँ तक कि कुर्सियां फेंकी जा रही है, तो फिर आम जनता की समस्या कैसे उठाई जाएगी?
अब देखिए, कल तक विजय सिन्हा जी, माननीय विजय सिन्हा जी स्पीकर थे, तब उस समय nitish जी के साथ थे, और जब स्पीकर थे तो वहाँ से लोग को हिदायत करते थे, नसीहत देते थे <clears throat> कि अनुशासन बनाए रखिए, <clears throat> bell मारना ठीक नहीं है, ये नहीं करना है। और उनके रीजन में विधायक को लाठी से पिटवाया गया। इस बात को गवाह आप लोग हैं। <clears throat> तरह तरह से लाठी चलवाया गया और पुलिस फोर्स को सदन में घुसवा दिए। इससे बड़ा अपराधी तो कोई नहीं हो सकता है। आज मान लीजिए सदन से बाहर स्पीकर बन विधानसभा बने बीजेपी में, तो सदन चलने नहीं दे रहे हैं। कल तक तो आप कहते थे सदन बहुत बेशकीमती है, विपक्षी को नसीहत दे रहे थे, तो आज क्यों नहीं आप मर्यादा का पालन करते हैं? आज आप वही काम कर रहे हैं जो कल नसीहत दे रहे थे, उसका उल्टा कर रहे हैं। और सदन चलने, उनके पार्टी के भी जो विधायक हैं, सारे विधायक लीडर नहीं होते हैं, जो फेस वाले लीडर हैं उनका नेतागिरी चलता है, लेकिन जो नया नया विधायक जीत का है हर पार्टी में, वो चाहते हैं मेरे क्षेत्र का क्वेश्चन आंसर आना चाहिए। चार बजे भोर में जाते हैं शून्यकाल देने के लिए, हर पार्टी के विधायक, सबसे बेसी बीजेपी के विधायक रहते हैं, शून्यकाल देते लगता है होगा, और नेता हल्ला करने लगते हैं, बेचारा मायूस चुपचाप से जाता है। उसको भी लगता है कि हम क्षेत्र में जाएँ तो क्या करेंगे। तो जो लीडरशिप में जो पार्टी वाले लोग हैं ना बीजेपी में, वो नहीं चाहते हैं किसी छवि उजले, इसलिए अपने विधायक को भी नाराज कर रखते हैं। अब विधायक बोले तो क्या बोले, अब मान लिया बैठ के डिबेट कीजिए, बहस कीजिए, आप झूठ को सच बना रहे हैं और सच को झूठ बना रहे हैं। कल तक आप उनके साथ थे तो सारे चीज़ ठीक था, आज आप हट गए हैं तो कहते हैं आप nitish जी गड़बड़ आदमी हैं। राजनीति में हटना जुटना तो एक मायने नहीं रखता है। मान लीजिए कल आप उधर थे, आप इधर हैं, इधर हैं तो देश के राज्य का जनता तो आपको भी तो दिख रहा है। अब तरह तरह का बयानबाजी करते हैं, कुर्सी तोड़ते हैं, टेबल तोड़ते हैं। कल मान लीजिए हम ही लोग विपक्षी में थे, हड़बड़ हड़बड़ किए तो लाठी चलवा दिए। ये सब दिन भूलने का नहीं है। अब कुर्सी में है पार्टी के लिए अब जितना झूठ बोलते रहिए कोई दिक्कत नहीं, पार्टी के नेता को थपथपाएंगे, लेकिन उससे आम जनता का नुकसान ही नुकसान है।
ये थे हमारे साथ कांग्रेस के विधायक Chhatrapati yadav जी, जिन्होंने सीधे तौर पे ये कहा कि सम्राट चौधरी भी तो पहले आरजेडी से ही थे, उनके पिता का भी उत्पत्ति अगर हुई है राजनीतिक क्षेत्रों में तो आरजेडी से हुई है, भले आज बीजेपी में जाकर उलूल जुलूल जो है बयानबाजी करे। दूसरी बात उन्होंने ये भी कहा कि जब खुद गठबंधन में थे और खुद सत्ता में थे तो किस तरीके से अनुशासन सिखाया करते थे, लेकिन आज जब विपक्ष में है तो खुद अनुशासनहीनता की परिचय दे रहे हैं। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहें ek news24। कैमरामैन जैकी के साथ मैं मनीष, पटना।